अमर रोज दफ्तर से अपने घर आते हैं। दिन भर काम और टेंशन से जूझकर घर आते ही अपनी भड़ास निकालते हैं अपने परिवार पर।
बस आज काम जल्दी खत्म हो गया, अब आराम से जाकर मैच देखूंगा। निकल जाता हूँ इससे पहले कि बॉस की नजर में आ जाऊं। ला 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 ला। अमर, कल जो रिपोर्ट फाइल करनी है उसमें लास्ट मिनट चेंजेस आए हैं, आज जाने से पहले अपडेट कर देना। अब सर आज जल्दी जाना जरूरी है, बेटे को स्कूल के जरूरी सामान खरीदने ले जाना है ना। अब जब तक तुम पहुंचोगे मार्केट तो बंद हो गया होगा। <laughs> सर इसलिए जल्दी जाना होगा। एक काम करो, कल जल्दी चले जाना।
अमर बेबस होकर बॉस का ऑर्डर मानकर फिर काम में लग जाते हैं। किसी तरह मन मारकर काम खत्म करते हैं और चिड़चिड़े मन से घर पहुंचते हैं।
निशा, जल्दी से खाना लगा दो, इंडिया की बैटिंग खत्म होने वाली है। बॉस ने लेट करवा दिया।
अरे इतनी देर से आए हो, थोड़ी देर बात तो कर लो।
अरे सोनू, हटो यहाँ से, पापा को टीवी देखने दो। पता है ऑफिस में कितना काम रहता है, कितना काम करके आया हूं मैं।
तो मैं भी तो ट्यूशन जाकर आया हूँ।
अब हाँ जाओ जाके फिर होमवर्क कर लो, कल स्कूल भी जाना है ना।
तो मैं उठ जाऊंगा, लेट नहीं करूंगा। अभी मेरा शो चल रहा है, मुझे देखना है।
अरे समझ नहीं आ रही बात एक बार में, एक थप्पड़ दे के समझाओ क्या? रिमोट दे और सोने जा।
सोनू रोते हुए मम्मी के पास जाता है और अपने पापा की शिकायत करता है। निशा उसे पुचकार के एक और बेडरूम में ले जाकर सुला देती है। मैं डांटती हूँ पापा को, तू सो जा अभी, ठीक है बेटा। नेहा खाने की थाली लेकर अमर के पास पहुंचती है और मेज पर रख देती है। अमर टीवी में डूबा हुआ है और बिना देखे ही खाने लग जाता है। निशा सामने बैठे उसे घूरे रहती है। कुछ देर में अमर ये समझता है और उसे देखने लगता है और इशारे में पूछता है कि क्या बात है, ये कोई तरीका है सोनू पे चिल्लाने का?
अभी रुको, इनिंग खत्म होने दो।
अमर खाने लग जाता है और मैच देखता है। आखिरी बॉल होने के बाद वो निशा की तरफ देखता है।
अरे निशा, पानी दे दो जरा।
निशा थाली के बाजू में रखे ग्लास पर इशारा करती है। अमर उठा के पानी पीता है।
अब बोलो।
बच्चा है सोनू, एक बार तो मिलते हो दिन भर में रात को, और फिर वो अपने पापा की डांट सुन के सो जाए।
अरे बच्चा है तो बात सुननी चाहिए ना उसे मेरी। जवाब दे रहा था, अरे दिन भर के बाद आया हूँ, इतना काम किया, बॉस के नखरे झेले, और घर आओ तो बेटा बहस करे।
और सारी भड़ास घर आकर घर वालों पर निकालो।
अरे तुम क्या बोल रही हो मुझसे ऐसे? तुम भी तो सारा दिन साथ रहती हो, डांटती भी तो हो उसे। बता रहा था वो मुझसे, अभी कुछ दिन पहले ही डांटा था ना तुमने।
हाँ, मुझे अभी सोने के पहले बता रहा था।
देखो अभी झगड़ा मत करो, मुझे आराम करना है, टीवी देखने दो।
अरे तो उसको भी तो दिन भर पढ़ाई के बाद देखना होता है ना टीवी, आराम करने के लिए।
कोई जरूरत नहीं है, छोटा है अभी, आदत बिगड़ जाएगी। और तुम उसकी वकालत करना ना बंद कर दो। चलो अभी सेकंड इनिंग्स चालू होने वाली है, गुड नाइट।
अमर फिर से टीवी देखने लगता है और निशा उसे। कुछ सेकंड्स में वो उठ के जाने लगती है। दरवाजे तक पहुंची होती है कि अमर कहता है।
अरे सुनो तो।